ठंड के इस मौसम में गर्मा गर्म और क्रिस्पी नाश्ता खाना तो सभी को ही पसंद होता है। तो फिर चलिए आज हम भी सिर्फ 10 मिनट में और दो चीज़ों से ऐसा क्रिस्पी और आसान सा नाश्ता बनाते हैं, जिसे खाने के बाद आप समोसा और कचौरी तो भूल ही जाएँगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं।
नमस्कार, Rekha Panwar's kitchen में आपका स्वागत है।
इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। तो अब हम पहले आलू को हाथ से अच्छे से मैश कर लेंगे, क्योंकि हमें आलू की स्टफिंग तैयार करनी है तो आलू अच्छे से मैश होने चाहिए। तो इस तरीके से आलू को मैश करने के बाद अब हम इसके लिए स्पेशल चटपटा मसाला बनाएँगे, जिससे ये नाश्ता खाने में और भी टेस्टी लगेगा। तो इसके लिए हमने एक पैन में एक छोटी चम्मच जीरा लिया है, दो छोटी चम्मच हमने यहाँ पर सौंफ ली है, इसी के साथ दो छोटी चम्मच ये साबुत धनिया है, एक छोटी चम्मच तिल लिए हैं, दो लौंग और पाँच से सात हमने यहाँ पर काली मिर्ची ली है। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी ये हींग भी डाल रहे हैं। अब हम सभी मसालों को रोस्ट कर लेते हैं। तो गैस का फ्लेम हम बिल्कुल धीमा रखेंगे और डेढ़ से दो मिनट में ही इनमें अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। तो देखिए इनका कलर भी चेंज नहीं हुआ है। तो बस अब हम गैस बंद करके इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और जब ये मसाला हल्का सा ठंडा हो जाए तब हम इन्हें एक मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। तो यहाँ हमें इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना है। इस तरीके से आप देखिए हमने इसको हल्का सा दरदरा रखा है। अब हम किसी एक बड़े बाउल में ये मैश किए हुए आलू डाल देंगे, क्योंकि हमें इसका चटपटा मसाला बनाना है। इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अगर आप प्याज पसंद नहीं करते हैं तो प्याज को स्किप कर सकते हैं, इसके बिना भी मसाला बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसके बाद फिर से हम गैस पर पैन रखेंगे और इसमें लगभग एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसमें एक छोटी चम्मच राई और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और गैस बंद कर देंगे, क्योंकि हमें ऑयल को हल्का सा ठंडा करना है। इसके बाद हम इसमें ये मसाला डाल देंगे जो कि हमने पहले ही तैयार करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच ये मसाला लिया है। मसाले को अच्छे से मिलाने के बाद एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और नमक डाल देंगे हम इसमें स्वाद अनुसार। सभी को अच्छे से मिला करके ये मसाला हम मैश किए हुए आलू में डाल देंगे। तो बस ऑयल हल्का सा गर्म होने के बाद जब राई तड़कने लग जाए तभी आप गैस बंद कर दीजिए और उसके बाद ही आप ये सारे मसाले डालिए, वरना ये मसाला जल जाएगा और आलू का हमारे चटपटा मसाला दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए हमने सभी मसालों को अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और खट्टा मीठा टेस्ट देने के लिए हम यहाँ पर आधा नींबू निचोड़ रहे हैं। इसी के साथ थोड़ी सी हम ये चीनी भी डाल रहे हैं। अगर आप मीठा टेस्ट पसंद नहीं करते हैं तो चीनी स्किप कर दीजिए। थोड़े सा हम इसमें अनार के दाने भी डाल देंगे, जिससे कि हमारी स्टफिंग दिखने में और भी सुंदर लगेगी। तो फिर से हम एक बार सभी को अच्छे से मिला लेते हैं। तो लीजिए हमारी स्टफिंग बन करके तैयार है। चलिए अब नाश्ता की दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ की कुछ ब्रेड ली है। आप चाहे तो इस नाश्ते को छोटी ब्रेड से भी बना सकते हैं। तो अब हम ब्रेड को कट कर लेते हैं। इसके लिए आप कोई भी एक कटोरी या कटर ले लीजिए और इसे ब्रेड के बीच में इस तरीके से रखकर और गोल गोल कट कर लीजिए, क्योंकि इस नाश्ते के लिए हमें गोल ब्रेड ही चाहिए। और जो ये बचा हुआ भाग है, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से देखिए हमने सभी ब्रेड को कट कर लिया है। अब इस बचे हुए हिस्से को हम मिक्सी जार में डाल करके पीस लेंगे, क्योंकि हमें इसका ब्रेड क्रम्स तैयार करना है। तो ये लीजिए ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार है। इसके बाद फिर से हम एक बाउल लेंगे और इसमें लगभग दो चम्मच मैदा डाल देंगे, क्योंकि अब हम इसकी स्लरी तैयार करने वाले हैं। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके ये देखिए घोल बन करके तैयार है। बहुत ज़्यादा हमें इसे पतला नहीं रखना है। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और लीजिए ये स्लरी बनकर तैयार है। अब आप लीजिए ये ब्रेड और इस पर लगा दीजिए थोड़ा सा ये आलू का मसाला। मसाले को अच्छे से ब्रेड पर फैला लेंगे और फिर से इसके ऊपर दूसरे ब्रेड रखकर अच्छे से इसको प्रेस कर देंगे। तो इस तरीके से प्रेस करने के बाद जो हमने स्लरी तैयार कर रखी है उसमें इस तरीके से डुबो देंगे। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं डुबोना है, वरना आपकी ये ब्रेड टूट जाएगी। इसके बाद तुरंत ही हम इसे ब्रेड क्रम से लपेट लेंगे, जिससे हमारा नाश्ता खाने में बहुत ही क्रिस्पी लगेगा। तो ये देखिए, पूरी ही ब्रेड को हमने इस तरीके से ब्रेड क्रम से लपेट लिया है। तो ये देखिए, तीनों ही ब्रेड को हमने मसाला डाल करके और ब्रेड क्रम से इस तरीके से कोट कर लिया है। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आप चाहें तो इन्हें समोसे का शेप भी दे सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर दो ब्रेड को बीच में से इस तरीके से कट करके और इसमें भी आलू का मसाला लगा लिया है और इसी तरीके से इसको भी ब्रेड क्रम से हमने लपेट लिया है। तो सेम प्रोसेस से हमने ये दोनों ब्रेड भी तैयार कर ली है। तो ये लीजिए हमारे ब्रेड के समोसा और कचौरी बनकर तैयार है। अब हम पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे क्योंकि हम इन्हें शेलो फ्राई करने वाले हैं। तो जब तेल हल्का सा गर्म हो जाए तब एक एक करके ये ब्रेड इसमें डाल देंगे। और जब एक तरफ़ से हल्के से फ्राई हो जाए, यानी कि कलर चेंज होने लगे तो हम इन्हें पलट लेंगे। गैस का फ्लेम आप हाई ही रखिए। यदि आप इन्हें लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा ये ऑयली हो जाएँगे। तो हमें इस नाश्ते को सिर्फ़ क्रिस्पी करना है। तो इस तरीके से उलट पुलट करते हुए हम इन्हें क्रिस्पी कर लेंगे।
आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो लीजिए, इसी तरीके से हम दूसरे नाश्ते को भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये लीजिए गर्मा गर्म हमारा ये bread ka nashta बनकर तैयार हो चुका है। तो आप भी जल्दी से ब्रेड का ये गर्मा गर्म नाश्ता बनाकर सॉस और हरे धने की चटपटी चटनी के साथ सर्व कीजिए। सभी आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। और यदि आपको मेरी आज की ये क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.